मैं हुश मत्यागी और आप सबों का मोलिस किचन में स्वागत करती हूँ उमीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे तो सुबह सुबह हस्बेंड को चाहिए कुछ हेल्दी और यूनीक ब्रेकफास्ट और बच्चों को भी चाहिए न्यू टिफिन तो ऐसे में आलू पूरी और इनको अध्रक कद्दुकस करने वाला होता है ना उससे मैंने उनको फाइनली एकदम ग्रेट कर दिया है आलू जब अच्छी तेके साब कद्दुकस करेंगे तो यह आँटे मच्छी तेके से मिक्स हो जाएंगे और तभी हमारी पूरिया जो है वो फुली फुली अब इसमें मैं डाल रही हूँ नमक स्वाधानुसार साथी तालला है हल्दी पााउडर हाफ टीचपी डाल रही हूँ सेस्मेसीड जिसको रोस्ट करके रखा था जीरा डाला है हाफ टीयस्पी और साथिसाथ वनफोथ की आश वायन तो इसको हाथों से क्रस्क कर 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 ही डा कर सकते हैं साथ ही साथ एक मुठी डाली हरी धनिया की पत्तियां और इन सबों को अच्छी तेके से हम मसलते विए मिक्स करेंगे ताकि यदि आलू के कोई भी छोटी मोटी बड़ी पीसे हैं तो अच्छी तेके से इसमें मैस हो जाए अब जरुवत हिसाब पानी डाल कर हमें का एक सौफ्ट डो लगाना है ध्यान रहे पानी एक बार में ही ज्यादा ना डालें आदरवाइस हमारा आटा जो है वह गीला हो जाएगा तो अच्छी तेके से आटे को मलना है और पानी थोड़ा-थोड़ा डालना है तो इसको मलने में करीबन मेरा एक कप पानी लगा अब इंतो लके और तो चलिए हम बनाते हैं इसकी पूरियां तो यह लिया मैंने जोटी छोटी छोटी लोगा ले ली यह पूरियों के अकार के हिसाब से अभ अपनी लोगाले और इसको मैंने चखले पर पहले राउंड राउंड गोल किया है निश infect यहार दीबिया है और तो बहुत जादी खसता हो जाएंगी और हमें बच्चों को टिफिन में देना था तो बहुत खसता पूड़ी बच्टिफिन में अच्छी नहीं लगती पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक और शेयर करना ना भूलें साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें जी के जर्वत नहीं होती आप या तो मिर्ची के अचार के साथ या गर्मा गरम चाय की प्यालियों के साथ इस पूड़ी का मजा ले सकते हैं थैंक्स पर वाचिंग बाबाई